मैं रादी का आरवन्टु रेसिपी में आपका फिरस्स वागत है आज मैं आपके लिए गेहों के आठे से बनी फिरसे एक नई रेसिपी लेके आए हूँ यह खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है बनाने में भी आसान है तो आप इस रेसिपी को एक बार जरू ट्राय करें पिचल के ईठी लगें तो फुरूप करें शूछर करें चैनल को सब्सक्राइब बंदना न भूले तो चलिए इस रेसिपी को बनानी शुडते हैं जिस्य बनाने के लिए मैंने के देलaka से एक का घेहों को आटा लिया है तो सबसे पहले हम घेहों के आटे को एक बाउल में अब इसमें हम डाल देंगे आधी चमच अजवाइन, इस तरह से अजवाइन को हम थोड़ा सा करश करके डालेंगे, तो बहुती बढ़िया टेस्ट आता है, अब मैं इसमें डाल रही हूँ, एक चोथाई कप सूजी, यह आपके एक्चा हो, तो डाले नहीं तो इसके भीना भ इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आता लगाएंगे, यह नास्ता बनाने के लिए आता हम एक दम ज़्यादा नरम नहीं लगाना है, थोड़ा सक्त लगाना है, जैसा हम पूड़ी या पराठे बनाने के लिए लगाते हैं, आटा गूत कर तयार है इतना आटा लगाने के लिए मुझे आधा कप के ऊपर थोड़ा पानी और यूज हुआ है अब हम आटे को ढख करके 15-20 मिनिट के लिए रख देंगे ताकि आटा अच्छी तरह से सेट हो जाए जब ठाका सेट होता है हम अपने दूसरी तयारिया कर लेते हैं अब हम एक पैन में 2 चमच तेल डालकर तेल को गरम होने देंगे तेल अच्छे से गर्म हो गया है इसमें हम दाल देंगे आधी चमच राई और राई को तड़कने देंगे राई अच्छी तरह से तड़क गई है आप देख सकते हैं अब इसमें डाल देंगे हम आजी चम्मत जीरा जीरो को भी थोड़ी जर के लिए चलाते वे भून लेंगे जीरा भी अच्छे से भून गया है इसमें हम डाल देंगे दोहरी मिर्च बारिक कटी हुई मिर्ची की कॉंट्रीडी को आप कम जादा कर सकते हैं जितना तीखा आप पसंद कर से हैं मिर्ची भी अच्छे से पक गई है तो इसमें हम डाल देंगे एक प्याज बारिक कटा इसमें हम डालतेंगे एक छोथाई चमश हल्दी पाउडर एक छोथाई चमश लाल मिर्ष पाउडर और इसे भी चलाते हुए हम पका लेंगे ताकि जो मसाले हैं वह भी अच्छी तरह से पक जाए एक गुमिनिट के लिए इस तरह से चलाते रहेंगे मैंने गेस की फ्लेम को कर लिया है जब भी आप सूखे मसाले तेल में डाले तो गेस की फ्लेम को लो कर देए मसाले भी अच्छी से पग गया है अब हम इसमें डाल देंगे माथा तिसमें प Cars नमक आपके टेस्क अकॉर्डिंग कम जयादा कर सकते हैं अच्छे से मिला देंगे आलू को अच्छी तरह से मैश करिए इसमें बड़े टुकड़े भिल्कुल भी नहीं रहे न चाहिए इस तरह से आप चम्मच से इसे दवाते रही हैं ताकि जो बड़े टुकड़े रोंगे वह भी आसानी से मैश हो जाएंगे अब मिशे ए अब यह स्टपिंग तयार है, गैस को हम बंग कर देंगे और इसमें डाल देंगे थोड़ा साहरा धनिया बारी कटा हुआ, वापस से अच्छे से मिला देंगे, अब हम इस स्टपिंग को ठंडा होने देंगे, इस स्टपिंग अच्छे से ठंडी हो गए थी, तो मैंने इसे ए अगली प्रोसेस की तरफ, 15-20 मिनिट हो गए है, आटा भी अच्छी तरह से सेट हो गया है, तो आब हम आटे को एक बार अच्छी तरह से वापस से मसलेंगे, अब हम इसमें से थोड़ा सा पोशन लेकर इसे लोई के तरह गोल करेंगे, इस तरह से, अब हम इस लोई को बेल के लिए, जिसा हम रोटी बेलते हैं, बस ध्यान रहे हमें इसे पतला बेलना है, इसे बेलने के लिए आप सूखे आटे का भी इस्तमाल कर सकते हैं, या तेल का इस्तवाल कर सकते हैं, अब हम इसके ऊपर यह स्टफिंग खीए, और इस तरह से स्टपिंग को हल्काशा प्रे घ्ला दिया है तो इस तरह से हम इसे फोल करेंगे John कर का हल Smells के हातों से दबाते जाएंगे कि इसके इसके किनारे पर हम पानी लगा देंगे तरह से चिपका देंगे ताकि यह खुले नहीं यह देखिए अब हम इसे कट करेंगे इसके आगे के हिस्से को कट करके निकाल देंगे कि इस तरह भाकरवड़ी होती है सेम उसी तरह लेकिन मैंने इसमें एक बढ़ी असा ट्विस्ट दिया है जिससे नास्ता खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है इसी तरह से हम सारे रोल बना कर इसे कट करकर रख लेंगे कि वह बना कर इस तरह से कट करकर रख लिया है अब हम चलते हैं अगली प्रूसर्स की तरफ अब मैंने एक बॉल में तीन से चार चमाच कॉन-फ्लोर लिया है कॉन-फ्लोर की जगा आप मैदा भी ले सकते हैं अब मैं इसमें डाल रही हूं एक चमज हल्दी पाउडर है अब मैं इसमें डाल रहे हूं एक चमज से भी कम नमक नमक थोड़ा ध्यान से डाले क्योंकि हमने स्टफिंग में भी नमक डाला है वहां हमने आटे को गूता तहाल तब भी नमक डाला था आप चाहें तो यहां पर नमक को स्किप भी कर सकते हैं मैं अब हम सभी चिजहों को अच्छे से मिला लेंगे और अब हम इसका गोल तियार करेंगे पेले थोड़ा पानी डालकर अच्छी तरह से गोले तो देखिए इस तरह का गोला में तैयार करना है तो गोल लगाने क्लिए मैंने 12 jus ताई कपके ऊपर थोड़ा पानी लिया है. अब मैंने कड़ाई में तेल डाल कर तेल को गरम होने के लिए रख दिया था अब जो हमने नास्ता बनाया था उस नास्ते को हम इस तरह से इस घोल में डिप करेंगे जो हमने गोल तया गिया था इस घोल के अंदर डिप करने के बाद हम इसे तेल में डाल देंगे और गेज की फ्लेम को हम लो मीडियम ही रखेंगे हाई फ्लेम पर इसे फ्राइ ना करें जित्ते एक बार में कड़ाई में ये नास्ता आ जाएगा हम उत्ते नास्ते कड़ाई के अंदर डाल देंगे अब हम इसे हलके हलके हाथों से इस तरह से पल्टेंगे तुरन डालने के बाद इसमें चमश ना लगाए और इस नास्ते को हमें लो फ्लेम पर ही फ्राइ करना है लो फ्लेम पर फ्राइ करने से ये नास्ता बहुत ही क्रिस्पी बनेगा अब हम इसे हलका सा गुल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राइ करेंगे ये नास्ते को कौन फ्लो इसमें हलका सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है तो इन्हें हम तेल से बाहर निकाल लेंगे यह अच्छी तरह से फ्राइब हो गए है थोड़ी देर इस तरह से कड़ाई पर रोक के रखेंगे ताकि इसके अंदर का जो एक्स्ट्रा तेल है वो भी कड़ाई के अंदर चला जा कर लिया है तो गैस को बंद कर देंगे और इन्हें भी तेल से बाहर निकाल लेंगे तो देखें कितना टेस्टी और यम्मी गिरूं के आटे का यह नास्ता बनकर तयार हुआ है अब मैं एक नास्ता उठा के बताती हूं कि यह कितना क्रिस्पी बना है यह देखिए और यह खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है तो आप इस रेसिपी को एक बार जरूर ट्राय करें और मुझे कमेंट्स करके जरूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी रेसिपी अच्छी लगे तो वीजियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्स ग्याँ सेखड़ बताएं कि रेस्टी लगतार है तो